जब घर पर ही इतना टेस्टी खाना बनेगा तो आप ही बताओ, बच्चे बाहर का खाना क्यों खाना चाहेंगे? इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि हमारे बच्चे बाहर का खाना ना खाएँ, घर पर ही खाएँ, तो उनकी पसंद का हर रोज़ कुछ नया, कुछ अलग, कुछ टेस्टी सा बनाएँ तो बच्चे घर पर ही खाएँगे।
गुड मॉर्निंग, सब लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हों, सुरक्षित हों और खूब खुश हों। हर दिन की तरह आज भी यही मेरा Abhilasha है। आज मैं क्या बनाऊँ? आज मैं Lunch में वो सब्जी बनाने वाली हूँ जो मैंने कुछ दिनों पहले बनाई थी और वो शुभी ने देखी थी हॉस्टल के टाइम पर। अरे वाह! और उसकी फ्रेंड ने बोला देखो अभी तुम घर पे नहीं हो तो कितनी अच्छी अच्छी सब्जियाँ बना रही है तुम्हारी मम्मी। <laughs> तो उसने तभी बोला था कि जब मैं आऊँगी तब मुझे ये खाना है, तो मैंने कहा ठीक है। तो इसलिए अभी इन दिनों वही बन रहा है जो शुभी ने नहीं खाया और हम लोगों ने खाया था, तो उसके लिए बना रही हूँ मैं paneerhyderabadi। बहुत ज़्यादा टेस्टी है और मैंने तारीफ़ भी की थी जब बनाया और खाया था, और आज फिर वही बनाने वाले हैं। और क्या बनाएंगे, चलो शुरू करते हैं आज का ब्लॉग।
paneerhyderabadi या hydrabadi paneer बनाने के लिए हमने paneer लिया है 250 ग्राम और इसको हम लेंथ वाइज कट कर लेंगे। थोड़े मोटे थोड़े बड़े से पीसेस होंगे तो वो प्लेटिंग करने में भी अच्छे लगते हैं और ना फ्राई करने में भी बढ़िया रहते हैं। छोटे-छोटे पीस ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं फ्राई करने में और ये एकदम सॉफ्ट रहते हैं अंदर से और बाहर से होते हैं फ्राई। जिसके लिए अब हमने फ्राइंग पैन में डाला है एक बड़ा चम्मच जितना ऑयल और पूरे पैन में अच्छे से उसको फैला लिया है। और जो paneer के पीसेस हैं उनको भी हम दूर-दूर पूरे फैला देंगे पैन में और इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राइंग पैन में ना paneer फ्राई भी कर लेंगे, फिर हम इसमें प्याज का मसाला भी भून लेंगे, इसलिए मैं इसको पैन में फ्राई कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो कढ़ाई में कर सकते हैं, लेकिन फ्राइंग पैन में फैले फैला सा रहता है ना, तो paneer फ्राई करने में ज़्यादा अच्छा होता है। कढ़ाई में थोड़ा सा जगह कम होती है तो वो कई बार ऐसे या तो paneer टूटने लग जाता है या फिर चिपकने लग जाता है। तो ये paneer फ्राई हो चुका है और अब इसको ना साइड में ऐसे कर लो तो जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो पूरा एक कॉर्नर पे आ जाएगा और paneer हम पूरे पीसेस बाहर निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसी ऑयल में हम प्याज को भी भून लेंगे। तो ये paneer मैंने साइड से पूरे निकाल लिए और ऑयल एकदम सेपरेट था। अब इसकी ग्रेवी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो बड़े साइज़ के प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची, जो कि हम सभी ग्रेवी के लिए ऑलमोस्ट लेते हैं, लेकिन इसमें हम टमाटर नहीं डालेंगे। खट्टेपन के लिए हम दही का यूज़ करेंगे। और अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची और प्याज के साथ ही हम डालेंगे एक बड़ी मुट्ठी भर के पालक। पालक से इसका कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। और एक मुट्ठी लेंगे हम हरा धनिया, हरा धनिया और पालक फ्रेश, इन दोनों का ही यूज़ करेंगे। आप अगर पालक नहीं है तो आप पुदीने के पत्ते भी थोड़े से डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है हाफ कप जितनी दही, इसमें डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच होममेड गरम मसाला।
और एक चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी। तो ये हाफ़ कप दही में हम सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे। सूखे मसाले, रेगुलर मसाले हैं, लेकिन हम दही में मिक्स करके इसमें डालेंगे। बहुत कमाल का टेस्ट आता है। लास्ट टाइम जब मैंने बनाया था तब मैंने सूखे मसाले डाल दिए थे और फिर दही भी डाली थी, लेकिन आज हमने दही में सारे मसाले मिक्स करके रखे हैं साइड में। तो ये हमारी सारी प्रिपरेशन हो चुकी है। फ्राइंग पैन में जो हमने पनीर फ्राई किया था और उसी में मैंने डाल दिया है प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। इनको हम हल्का सा भून लेंगे। इससे ना प्याज का कच्चापन पूरा ख़त्म हो जाता है, ग्रेवी में एकदम क्रीमी वाला टेक्सचर आता है। प्याज हल्का सा भूनने के बाद हमने डाला है पालक एक मुट्ठी और हरा धनिया, इनको भी हल्का सा ऐसे भून लेंगे। इतनी नाजुक होती है पालक, मेथी, हरा धनिया वगैरह कि जैसे हम मिक्स करेंगे ना, गर्म पैन है और प्याज के साथ सब मिक्स करके भून लेंगे तो पालक का जो कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाएगा, वो भी पक जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी, कड़वापन तो बिल्कुल रहेगा ही नहीं और क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। ये पालक पनीर जैसा फ्लेवर नहीं देगा। शुभी को लग रहा था पालक पनीर जैसा होगा, पर खाने के बाद उसने कहा कि पालक पनीर जैसा बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो अब ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं, धनिया, पालक और प्याज वगैरह। इसको हमने लिया है ग्राइंडर जार में और मैंने तीन चार आइस क्यूब्स डाल दिए हैं और इनकी हम फाइन प्यूरी बना लेंगे। तैयार हो गई ये प्यूरी। ये बहुत अच्छा कलर भी आता है, ये जो ग्रीन कलर आता है ना इसमें थोड़ा सा ही पालक है, पर पालक पनीर से बिल्कुल डिफरेंट है। कभी कोई मेहमान घर पे आए तो आप ये सब चीज़ जब बनाकर ज़रूर खिलाइएगा, उन्हें बहुत पसंद आने वाली है। अब हमने पैन में डाला है ऑयल और साथ में डालेंगे हम बटर। तो यहाँ पर पैन में एक बड़ा चम्मच इतना ऑयल है और एक बड़ा चम्मच बटर। खड़े मसाले जैसे लौंग, काली मिर्ची, दालचीनी, छोटी इलायची और बड़ी इलायची और जीरे डाले हैं। इसके साथ ही हमने डाला है ये जो हमने पालक, धनिया, प्याज, अदरक, लहसुन वाला पेस्ट बनाया था, वो प्यूरी डाल करके ऑयल और बटर के साथ अच्छे से भून लेंगे। खड़े मसाले बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं, इसलिए मैंने खड़े मसालों का तड़का लगाया है। अब जो दही में हमने सूखे मसाले मिक्स करके रखे थे फेंट कर, ये डाल करके भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे धीमी आंच में पकाएंगे। उतना पकाएंगे कि तेल सेपरेट होने लग जाएगा। इसको ढक देंगे कुछ मिनट और आंच धीमी कर लेंगे तो आप देखेंगे कि मसाला अच्छे से भुन चुका है और ऊपर ऊपर ऐसे ऑयल के छींटे रहेंगे। तो ऑयल सेपरेट होने तक इसको अच्छे से धीमी आंच में भून लिया। थोड़ा सा पानी डालना था तो मैंने इसे हाफ कप जितना पानी डाला है। नमक स्वाद के अनुसार डाल करके मिक्स कर देंगे। एक अच्छी सी उबाल आने देंगे, पानी डाला है अभी हमने इसलिए, और फिर सारे पनीर के पीसेस इसमें डाल देंगे।
और बस ये पनीर हार्ड ना रहे, अगर आपको लग रहा है कि हार्ड है तो इसको गुनगुने पानी में नमक के साथ ज़रूर डाल के रखना। और लास्ट में डालेंगे हम फ्रेश क्रीम। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश मलाई डाली है, आप अमूल की क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, वो ज़रूर डालना। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ कप के जितनी फ्रेश मलाई डाली है और इसे मिक्स कर दिया है। इतनी बढ़िया है इसकी जो ग्रेवी है ना, इतनी क्रीमी क्रीमी सी इसकी ग्रेवी है। रेगुलर जो आप सब्ज़ी खा रहे होते हैं पनीर की, उससे एकदम डिफरेंट है। और इसकी जो ग्रेवी है ये तो ऐसे उंगली चाटने लग जाओगे, इतनी टेस्टी, एकदम माइल्ड सा फ्लेवर है, बहुत स्पाइसी भी नहीं है, बहुत तेल मसाले भी नहीं है, बहुत अच्छी डिफरेंट है। तो हम लोगों को बहुत पसंद आई थी लास्ट टाइम जब हमने बनाई थी और मैंने बोला भी था व्लॉग में, फिर शुभी के डिमांड पर बनाए आज ये। अब इतनी स्पेशल सब्ज़ी के साथ बनेगी स्पेशल चपाती, यानी मैंने बना रही हूँ तंदूरी missi roti, जिसके लिए मैंने गेहूँ का आटा और बेसन बराबर लिया है। नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, ये डाला है एक चम्मच अजवाइन रगड़ के डालेंगे, उससे खुशबू और टेस्ट बहुत अच्छा होता है। साथ ही ब्लैक पेपर पाउडर डाला है, एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल डाले हैं और ये है खड़ा धनिए को कूट कर डालेंगे, कसूरी मेथी डालेंगे और एक बड़ा चम्मच जितना घी डालेंगे। अब सभी को मिक्स कर लेंगे। इसमें जो कूटा हुआ खड़ा धनिया है उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, कसूरी मेथी से टेस्ट डबल हो जाएगा। सफ़ेद तिल खाने में बहुत लाजवाब लगते हैं और हल्दी और मिर्ची पाउडर डाला है। बेसन और गेहूँ का आटा बराबर बराबर लेंगे। अब अच्छे से मिक्स करते हुए आटा गूँथेंगे, पानी के छींटे लगाते हुए, लेकिन आटा सख्त सा रखेंगे, ढीला नहीं। इसकी बराबर के पेड़े बना लेंगे। सारे बॉल्स को इस तरीके से फ्लैट करके इसको ढक करके रख देंगे। अब इसके लिए हम एक बहुत अच्छा प्याज का मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए हम लेंगे एक छोटी प्याज, उसको एकदम बारीक काटेंगे। जितनी बारीक कटी होगी तो अच्छा रहेगा, वरना मोटे मोटी सी फिर वो देखने में अच्छी नहीं लगेगी। बारीक काटेंगे हरी मिर्ची और हरा धनिया। तो बारीक कटी प्याज, हरी मिर्ची और हरा धनिया हम एक कटोरी में लेंगे। ये तंदूरी रोटी बहुत टेस्टी लगती है। इसमें डालेंगे कलौंजी और सफ़ेद तिल। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। कलौंजी और सफ़ेद तिल दोनों का ही टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है इस तंदूरी रोटी में। और इसे मिक्स करके हमने रखा साइड में। अब हम लेंगे एक बड़ी सी बॉल चपाती की और इसको हम ये प्याज वाले मिक्सचर में इस तरीके से टैप करेंगे, पूरा अच्छे से प्रेस करेंगे। तो ऊपर में लग गई प्याज, हरी मिर्ची, हरा धनिया, कलौंजी और सफ़ेद तिल। ये एक साथ ही मिक्सचर रहेगा ना, तो डिप करके ऐसे ही करके अब इसको हाथों से आप फ्लैट कर सकते हैं, इस तरीके से फैला देंगे जैसे पनीर रोटी बनती है। और ऊपर से लगा दो पानी, क्योंकि हम इसे तंदूरी रोटी बना रहे हैं। और तवे पे रख देंगे, गीला हिस्सा तवे पे रखेंगे और ऊपर हिस्सा प्याज वाला रहेगा। एक साइड से धीमी आंच में सिक रही है रोटी, तब तक हमने दूसरी बॉल भी ले लिया है। ये रोटियां गर्म बहुत अच्छी लगती हैं, तो हाथों से इसको आप फ्लैट कर सकते हैं, पतला मोटा जैसा चाहें। और जो पानी हिस्सा है वो तवे पे चिपका रहेगा। फिर आप हल्के से तवे को पलट करके इस तरीके से घुमाते हुए हवा में ही बढ़िया रोटी सेक लेंगे। तो ये है तंदूरी missi roti जो कि इतनी लाजवाब लगती है, इतनी ज़्यादा टेस्टी और इसके ऊपर मक्खन लगाना बिल्कुल मत भूलना। और तो अच्छे से गरम गरम रोटी में एक बड़ा पीस मक्खन का पूरा अच्छे से स्प्रेड कर दो। पर ये रोटियाँ गरम अच्छी लगती हैं, तो जब भी सब लोग खा रहे हैं तब उस टाइम पे आप बनाओ गर्मा गर्म। बाकी के बॉल्स बना के रख लो, आटा गूँथ सकते हैं तो आटा अच्छा सेट हो जाता है और हर एक मसाले का हर बाइट में आपको टेस्ट आएगा और इतनी गज़ब की लगती हैं ये रोटियाँ और ये सब्ज़ी। तो जब इतनी स्पेशल सब्ज़ी है, थोड़ी स्पेशल चपाती बनानी थी, तो इसलिए मैंने सोचा रोज़ तो रोटी बनती है तो आज चलो ये missi roti बनाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। करारी करारी सी होती है, गरम गरम में जैसे होती है ना पानी वाली रोटियाँ, वैसा वाला टेस्ट। मतलब घर में घर बैठे आप तंदूरी रोटी का मज़ा ले सकते हैं और वो भी मिस्सी तंदूरी रोटी लाजवाब। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए। राखी फेस्टिवल में मिठाई <laughs> देख देख के मन भर जाता है, लेकिन फेस्टिवल में अगर पूरी छोले भटूरे हमेशा बनते हैं तो कुछ स्पेशल बनाना हो, कुछ डिफरेंट बनाना हो तो आप ये बना सकते हैं। और जब आप ऐसा खाना घर पर बनाएंगे तो मुझे लगता है घर में कोई भी बाहर का खाना खाना पसंद करेगा ही नहीं। अब मैं बता रही हूँ कि शुभी के लिए बनाया था PIZZA, फिर दोबारा से PIZZA बनाया। PIZZA इतना ज़्यादा पसंद आया बच्चों को कि कुछ ना पूछो, तो इसलिए कल रात भी इनके लिए PIZZA बनाया था। तो मैंने मंगाए थे एक्चुअली तीन पैकेट, तो जिसमें से दो पैकेट तो बने थे उस दिन पार्टी वाले दिन, फिर एक पैकेट रखा हुआ था, तो आज दो PIZZA बन रहे हैं। और PIZZA बेस में मैंने लगाया है PIZZA पास्ता सॉस। ये बहुत ही सिंपल तरीका है घर में PIZZA बनाने का। उसमें ढेर सारी डाइज्ड चीज़ स्प्रेड कर दो, फिर बारीक कटी हुई सब्जियां जैसे शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और स्वीट कॉर्न अच्छे से पूरा फैला दिया, कवर कर दिया बेस को पूरा। और इसके ऊपर से वापस से फिर से डालो डाइज्ड चीज़। तो जितनी चीज़ भरी होती है तो बच्चों को अच्छी लगती है, मज़ा आता है। और मैंने घर पे बनाया था तो इतना ज़्यादा पसंद आया ना, शुभम को तो खैर पसंद है ही, वो तो बाहर का बिल्कुल नहीं खाना चाहता। शुभी ने भी बोल दिया है कि ये इतना अच्छा PIZZA खा के तो बाहर का अच्छा ही नहीं लगेगा। और इसमें हल्का सा नमक, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डालेंगे और लास्ट में ऊपर से भी एक बार कर देंगे डाइस चीज़। तो ये मैंने अमूल की डाइस चीज़ यूज़ की है, आप चाहो तो मोज़रेला चीज़ को भी ग्रेट करके डाल सकते हो। तो ये हमारे बेस तैयार। और मैं इनको बना रही हूँ AGARO Air Fryer पर, और बास्केट पे मैंने रखा है शीट इको Bake और इसके ऊपर रखा PIZZA। तो ये कल रात Dinner में यही बनाया था। अब शुभी जितने दिन है तो कुछ ना कुछ उसके मन की स्पेशल चीज़ें बनती रहेंगी, तो इसलिए ये बनाया। रिपीट तब बनती हैं चीज़ें जब इतनी ज़्यादा पसंद होती हैं बच्चों को और वो याद आने लग जाएं। और वो चूँकि बेस रखा भी हुआ था तो फिर ये था कि आज ही बना ही लेते हैं। और मैंने इसलिए स्पेयर में मंगाया था कि शायद कम ना पड़ जाए, तो पहले दिन चार ही बने थे pizza और आज ही फिर दो बनाए। और बस 10 मिनट में 10 से 12 मिनट में ये PIZZA रेडी हो जाता है। मैंने 180 डिग्री में 12 मिनट का टाइम सेट किया था और ये PIZZA रेडी। इतना बढ़िया बना है। तो आज दोनों लोग एक एक PIZZA खाएंगे, इसलिए निकाला और इसके पीस कट किए। तो हमने कहा पहले कौन लेगा, <laughs> जो भी कह रही कोई भी ले लो। हमने शुभम से कहा चलो लो तुम, फिर अभी बना रहे हैं दूसरा। और ये देखो पीसेस कट किया है ना, कितना कमाल का। तो मुझे लगता है जब बच्चों को जो भी खाना है, अगर वो चीज़ हम घर पे बना के बच्चों को खिलाते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है बाहर की अपेक्षा। और यही करती चली आई हूँ मैं। और अब ये हालत है कि अगर मैं चाहूँ कि अब बाहर का कहीं खा लो तो बच्चे खाने को तैयार नहीं। तो कहीं ना कहीं इसके लिए मैं ही ज़िम्मेदार हूँ, क्योंकि मैंने कभी बाहर का ऐसे जाती नहीं, खाती नहीं, बच्चों को खिलाया नहीं। वरना बहुत से बच्चों को हमने देखा है कि बाहर के खाने का इतना शौक़ होता है, घर में बहुत सारी चीज़ें वो खाते ही नहीं हैं, लेकिन बाहर का सब खाते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। Thanks for.